UP की बेटी ने अब्दुल कलाम के सपने को सच में साकार करके दिखाया। गरीबी में जीवन, गांव में पढ़ाई, लेकिन अब देश के लिए लड़ेगी लड़ाई। मैकेनिक की बेटी ने अपनी मेहनत के दम पर मुकाम पाया। पहली मुस्लिम महिला पायलट बनकर नाम कमाया, जो कहा वो करके दिखाया। जज्बा देख modi भी कर रहे सलाम, yogi भी करेंगे UP की बेटी सानिया से मुलाकात। जी हां, तो इस बेटी के लिए देश का सारा आसमान दे दिया जाएगा, इस बेटी को दे दिए जाएंगे वो सारे सपने जो हिंदुस्तान की छोटी सी नन्ही सी बच्चियों ने देखे हैं। इस बेटी का चेहरा अब लगेगा देश की दीवारों पर, लोग सलाम करेंगे उस बिटिया को जो भारतीय वायुसेना में इस बार अपने पंखों को फैलाकर देश के नौ को निहारने चली है। मिर्जापुर की सानिया की कहानी सिर्फ एक कहानी नहीं है, ये कहानी है उन तमाम सपनों की जिसके लिए इंसान अपनी जिंदगी में बेशुमार मेहनत करता है। मिर्जापुर की सानिया इस बार एयरफोर्स की पहली महिला पायलट बनी है, जो इस बार मुल्क की शान में नभ से सुखोई, राफेल, मिग जैसे विशाल विमान उड़ाएंगी। कौन कहता है लड़कियां आसमान में उड़ने के सपने नहीं देख सकती हैं? कौन कहता है लड़कियां सिर्फ चार दीवारों में ही रहने के लिए बनी हैं? ये सभी सवाल अब सिर्फ एक सवाल हैं, ना कि सच, क्योंकि ये 21वीं सदी है और यहाँ आज हमारे देश की लड़की ये सवाल उनसे पूछ रही है जो आज भी लड़कियों को चार दीवारी के अंदर कैद करके रखना चाह रहे हैं, क्योंकि आज 21वीं सदी की लड़कियां पुरुषों के बराबर आ रही हैं और आसमान में उड़ने के सपने को साकार कर रही हैं। हर रोज आए दिन कोई ना कोई ऐसी कहानी हमारे देश में इन बेटियों की लगातार आ रही है जो देश की करोड़ों लड़कियों को आसमान में उड़ने और अपने हर एक सपने को पूरा करने के लिए प्रेरित कर रही है। आज ऐसा ही किस्सा हम आपको बताने वाले हैं जिसमें UP की रहने वाली एक बेटी ने आसमान में उड़ने के सपने को साकार करते हुए देश के साथ प्रदेश और अपने मां बाप का नाम रोशन किया है। इस बेटी के सपने को पूरा करने में तमाम अड़चने भी आईं, लेकिन इस बेटी ने हर एक परेशानी से लड़ते हुए इस मुकाम को हासिल कर लिया। आपको बताते चलें कि uttarpradesh की मिर्जापुर जिले की युवा लड़की सानिया मिर्जा ने देश में पहला मुकाम हासिल करते हुए देश की पहली महिला फाइटर बन गई हैं, जिनके पिता एक टीवी मैकेनिक हैं। तो चलिए हम आपको UP के इस होनहार बेटी की कहानी सुनाते हैं। UP के मिर्जापुर की बेटी देश की पहली मुस्लिम महिला फाइटर बनी। ये कहावत तो आपने सुनी ही होगी कि मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है, पंख से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। ऐसा ही कुछ UP के इस होनहार बेटी ने अपने हौसलों की उड़ान देते हुए आसमानों में उड़ने के सपने को साकार किया। आपको बता दें कि पूरे देश में इस वक्त UP के मिर्जापुर जिले की एक छोटे से गांव की रहने वाली सानिया मिर्जा की तारीफ हो रही है और बधाइयों का तांता लगा हुआ है। सानिया ने UP ही नहीं बल्कि पूरे देश का नाम रोशन किया है। सानिया मिर्जा देश की पहली मुस्लिम महिला फाइटर पायलट बनी है। इसके साथ ही वो uttarpradesh की पहली महिला फाइटर पायलट चुनी गई हैं। सानिया ने एनडीए की परीक्षा पास कर यह मुकाम हासिल किया और वो 27 दिसंबर को पुणे में ज्वाइनिंग करेंगी।
पिता है टीवी मैकेनिक, पर बेटी के सपने को टूटने नहीं दिया। मिर्जापुर के सदर तहसील क्षेत्र के जसोवर गांव में रहने वाली सानिया के पिता शाहिद अली एक टीवी मैकेनिक का काम करते हैं। सानिया ने कहा कि uttarpradesh माध्यमिक शिक्षा परिषद से हिंदी मीडियम की शिक्षा ग्रहण करने के बाद उन्होंने पायलट बनने का सपना देखा और उसे हासिल किया। हिंदी मीडियम से पढ़ाई करने वाली सानिया ने कहा कि हिंदी मीडियम वाले भी मुकाम पा सकते हैं, बस इरादा पक्का होना चाहिए। अगर हौसला बुलंद हो तो कोई भी मंजिल मुश्किल नहीं होती। देश की पहली फाइटर पायलट अवनी चतुर्वेदी से प्रेरित हुई सानिया। सानिया ने बताया कि देश की पहली फाइटर पायलट महिला अवनी चतुर्वेदी से प्रेरित होकर मैंने हाई स्कूल की परीक्षा पास करने के बाद ही मन बना लिया था कि मुझे फाइटर पायलट बनना है। उन्होंने कहा कि यह सब कुछ इंग्लिश में होने के बाद भी UP बोर्ड से हिंदी मीडियम से पढ़ाई करने के बाद भी उन्हें कोई दिक्कत नहीं हुई। मैंने सुना है कि लोग कहते हैं कि सीबीएसई, आईसीएसई बोर्ड वाले ही बच्चे एनडीए में सफलता पाते हैं, मगर हमने दिखा दिया कि UP बोर्ड वाले बच्चे भी एनडीए पास कर सकते हैं। पहली बार में मुझे सफलता नहीं मिली, लेकिन मैंने हार नहीं मानी और एक बार फिर इस परीक्षा में उतरी। फिर दूसरी बार यह सफलता हासिल हुई। मेरी शुरुआती शिक्षा प्राइमरी से लेकर 10वीं तक गांव के पंडित चिंतामणि दुबे इंटर कॉलेज में हुई। उसके बाद मेरा दाखिला नगर के Guru Nanak girls inter college में हुआ। 12वीं UP बोर्ड में जिले की टॉपर रही। इसके बाद सेंचुरियन डिफेंस एकेडमी से तैयारी शुरू की और अब सफलता मिली। सानिया ने कहा कि एक दिन पहले ही उन्हें ज्वाइनिंग लेटर आया। 27 दिसंबर को पुणे में जाकर ज्वाइन करना है। वहीं सानिया मिर्जा ने अपनी सफलता का श्रेय माता पिता के साथ सेंचुरियन डिफेंस एकेडमी को दिया है। आपको बता दें कि पूरे देश में नेशनल डिफेंस एकेडमी 2022 की परीक्षा में महिला और पुरुष की मिलाकर कुल 400 सीटें थीं, जिनमें महिलाओं के लिए 19 सीटें थीं। उनमें से 2 सीट फाइटर पायलट के लिए आरक्षित थीं। इन्हीं 2 सीटों में अपनी प्रतिभा के बल पर यह जगह पाने में कामयाब रही।